जय हिंद दोस्तों। तो फाइनली BSF Constable Tradesman भर्ती 2022 का यहाँ पे एडमिट कार्ड आपका रिलीज कर दिया गया है। जो भी कैंडिडेट BSF Constable Tradesman का फॉर्म अप्लाई किए हैं वैसे कैंडिडेट अब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और मैंने आप सभी को बताया भी थे कि दो दिन के अंदर जो है पिछले वीडियो में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो फाइनली आपका एडमिट कार्ड आ चुका है। कैसे आपको डाउनलोड करना है चलिए यहाँ पे देख लीजिए। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउजर या गूगल को जो है ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको टाइप करना है ऑनलाइन सरकारी जॉब। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन सरकारी जॉब। जैसे ही आप सभी टाइप करेंगे आपके सामने ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम एक साइट ओपन होकर आएगा। इसके बाद सिंपली इस वेबसाइट पर जो है आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद एडमिट कार्ड का जो सेक्शन है इसमें देखेंगे BSF tradesman admit card download 2023। तो सिंपली इस पर आप क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे आपको जो है यहाँ पे BSF tradesman admit card download 2023 और इसमें एडमिट कार्ड डाउनलोड के सामने क्लिक here का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली जो ये क्लिक here का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपसे यहाँ पे मांगा जाएगा आपका ईमेल आईडी। जो रजिस्ट्रेशन करते समय आप ईमेल आईडी दिए थे उस ईमेल आईडी को यहाँ पे फिल कीजिए। इसके बाद दोस्तों आप अपना पासवर्ड को फिल कीजिए। और काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन्हें पासवर्ड याद नहीं होता है, तो इस स्थिति में आप सभी यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। आपके ईमेल पर ओटीपी जाएगा, उसके बाद आप नई पासवर्ड सेट कर सकते हैं। लेकिन जिस भी कैंडिडेट को पासवर्ड याद है वो पासवर्ड यहाँ पे फिल करेंगे। Then आपको I am not a robot इस पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका जो प्रोफाइल का डैशबोर्ड है वह ओपन होकर आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और जो फॉर्म आप सभी यहाँ पे अप्लाई किए हैं कांस्टेबल ट्रेड्समैन का, उस फॉर्म के सामने यहाँ पे जो है एक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली यहाँ के यहाँ पे जो है एक्शन का जो बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा जहाँ पे प्रिंट एडमिट कार्ड का ऑप्शन आपको शो करेगा। तो सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपका एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड हो जाएगा। आप सभी अपने एडमिट कार्ड में देख सकते हैं कि आपका जो है एग्जाम सेंटर कहाँ पे है और कब आपका जो है एग्जाम होने वाला है, यानी कि जो फिजिकल है वह कब होने वाला है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। बहुत जल्द इस पर डॉक्यूमेंट को लेकर मैं वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इसके डाउनलोड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी जाकर चेक कर सकते हैं।